कानपुर थाना बिधनू क्षेत्र अंतर्गत करौली गांव में करौली सरकार के नाम से विख्यात करौली बाबा पर नोएडा से आए डॉक्टर ने लगाए गंभीर आरोप। बाबा के आशीर्वाद और उनके चमत्कार के ललायत डॉक्टर परिवार को पकड़ा गया भारी। पीड़ित डॉक्टर सिद्धार्थ चौधरी ने बताया कि 22 फरवरी को पिता बी एस चौधरी माँ रेनू और पत्नी प्रियंका को लेकर बाबा के चमत्कार दिखाने व उनका आशीर्वाद लेने के लिए करौली सरकार के आश्रम आया, जहां आश्रम के सेवादार द्वारा बताए गए नियम के अनुसार छब्बीस सौ रुपए की रसीद भी कटवाई और जब श्याम बाबा के आश्रम से पेश किया गया तो बाबा ने समस्याओं के बारे में पूछा तो हमने बाबा से कहा कि हम तो सोशल मीडिया में आपके चमत्कार देखकर, आपके चमत्कार देखने और आपके आशीर्वाद के लिए नोएडा से आया हूँ और मुझे चमत्कार दिखाओ। बाबा तो ने एक फूक मारी तो मेरी मारी तीन मारी, लेकिन जब बाबा से कहा मुझे कुछ हुआ ही नहीं, आप चमत्कार दिखाओ तो बाबा गुस्सा गए। भला बुरा कहते हुए अपने चेलों को बुलाकर कहा इसे बाहर करो। बस इतने में उनके चेलों ने मुझे कमरे बंद करके लात घूसे सरिया आदि से पीट पीट कर सर और नाक फोड़ दी। किसी तरह जान बचाकर भागो। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार पूर्व में करौली बाबा किसान यूनियन के नेता भी रहे हैं और इनके बड़े बड़े सत्ता पक्ष के नेताओं ने अच्छे खासे ताल्लुकात भी और आश्रम देश विदेश से भी लोग आते हैं और बाबा उनके संकटों और समस्याओं से निजात दिलाने के लिए लाखों रुपए लेकर हवन यज्ञ करवाकर उन्हें समस्याओं से छुटकारा दिलाते हैं। अब देखना है कि चमत्कारी बाबा पर पुलिस कमिश्नर के आदेश पर बिधनू पुलिस ने मामला तो दर्ज कर लिया है, लेकिन क्या बाबा पर कोई कार्रवाई कर सकेगी बिधनू पुलिस या फिर मामला ठंडे बस्ते में डाल दिया जाएगा।